नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes। दोस्तों आज नॉच एंड Weirs के बारे में जानेंगे। सब्जेक्ट आपका फ्लूइड मैकेनिक्स। फ्लूइड मैकेनिक्स में notch and weir क्या है, कितने प्रकार की होती है एंड कहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। तो आइए दोस्तों देखते हैं notch and weirs in fluid mechanics. तो सबसे पहले नॉच क्या है इसके बारे में देखेंगे। मीन्स नॉच जो होती है, notch is a device which used for measuring the rate of flow of a fluid through a small tank और चैनल। जब किसी भी स्मॉल टैंक या किसी भी चैनल्स या हम बात करें किसी डैम या रिवर से जो पानी की निकासी होती है, चैनल या टैंक में जो वाटर हमारा क्या होता है, फ्लो होता है, उसको मेजर करने के लिए हमारी किसका उपयोग करते हैं, हम नोच का यूज करते हैं या नोच को हम बनाते हैं। It is use to regulate the flow of fluid. जो हमारे फ्लूइड फ्लो को क्या करती है, रेगुलेट करती है। मीन्स नोच क्या है, एक इस प्रकार का आपका पार्ट है जो स्मॉल टैंक या बोले आपका चैनल, जहां पे हम रेट ऑफ फ्लो को मेजर करते हैं या रेट ऑफ फ्लो को हम रेगुलेट या कंट्रोल करते हैं। इसमें हम नोच का या नॉच का क्या करते हैं, उपयोग किया जाता है। The bottom end of the notch is generally made sharp so that it offer minimum resistance to the fluid flow. जो नॉच होती है उसका जो बॉटम वाला सरफेस होता है, कि जैसे आपने ये नॉच बना दिए, ये आपकी नॉच है सपोज, तो इसका जो बॉटम वाला सरफेस होगा मीन्स ये नॉच है, तो ये, ये इसका जो बॉटम वाला सरफेस है वो हम शार्प बनाते हैं जिससे कम से कम रेजिस्टेंस है जो कि एक्ट हो, कम से कम रेजिस्टेंस एक्ट हो तो लॉसेस क्या होगा, कम होगा। It is made by metal plate and is used to regulate fluid flow at a small scale. Means ये जो नॉच है ये हमारी किससे, मेटल की प्लेट से बनी होती है, जिसका उपयोग हम रेगुलेट करते हैं फ्लूइड फ्लो को एक स्मॉल स्केल पर। अब ये जो नॉच है, नॉच कैसे होती है, कैसे दिखती है और कितने प्रकार की होती है। तो दोस्तों सबसे पहले हमारी जो एक रेक्टेंगुलर नॉच, triangular notch and trapezoidal notch. ये तीन प्रकार की और एक होती है स्टीप नॉच। चार प्रकार की जो नॉच हैं, इसका उपयोग हमारा फ्लूइड मैकेनिक्स में, फ्लूइड के फ्लो में किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, ये चार प्रकार की नॉच होती है। नॉच एक ऐसी डिवाइस है जो उपयोग करते हैं हम फ्लो को या फ्लो रेट को मेजर करने में। जब कोई फ्लो हमारा किसी स्मॉल टैंक या कहा जाए तो स्मॉल चैनल के थ्रू किया जाता है और यह हमारी मेटल्स की बनी होती है, ठीक, जिसमें इसकी जो निचला वाला हिस्सा होता है, बॉटम एज होती है, वो हमारी शार्प होती है, जिससे कम से कम रेजिस्टेंस या लॉसेस फ्लो का हो। ठीक, नाउ अब इसके यदि हम अकॉर्डिंग टू शेप, शेप के आधार पे जो आपका डायग्राम है, यह आपके नॉच के शेप होते हैं। सबसे पहले जैसे कि आपके रेक्टेंगुलर नॉच है, रेक्टेंगुलर नॉच में जो आपका कैपिटल एच है, ये हेड ऑफ वाटर है, हेड ऑफ वाटर है। अब वाटर हेड है तो इसमें क्या है, इसका जो शेप होगा ये रेक्टेंगुलर होगा। तो रेक्टेंगुलर जो आपका शेप होगा तो इसमें जो आपकी नीचे वाला पोर्शन होता है, यहाँ पे सिल और जो पूरा वाटर की थिकनेस होती है, जो पानी आपका फ्लो हो रहा है, उसको हम बोलते हैं नैप, नापी। ठीक, तो ये हमारी शेप वाइज जो नॉच होती हैं, रेक्टेंगुलर, ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर में आपका angle of notch and head of water capital H, जिनको हम ड्राइव करते हैं और इनसे हम डिस्चार्ज के फार्मूले को फाइनली फाइंड करते हैं। और यहाँ से हमारा जो डिस्चार्ज का फार्मूला है वो निकल के आता है, जिसके थ्रू हम फ्लूइड मैकेनिक्स की प्रॉब्लम को अलग-अलग नॉच एंड बियर्स की प्रॉब्लम को कैलकुलेट किया जाता है। अब इसमें आपको यदि अकॉर्डिंग टू शेप वाइज देखें तो आपकी trapezoidal, stepped, rectangular and triangular, इतने प्रकार की जो है आपकी नॉच उपयोग की जाती हैं। अब स्टेप्ड में आपको ध्यान रखना है, स्टीप्ड मतलब जिसमें एक से ज्यादा स्टेप बने हो, जैसे वन टू थ्री, तो यहाँ पे H one, H two, H three means ये हमारे क्या है, अलग-अलग स्टेप में बनाई गई है, तो जिसको हम बोलते हैं स्टीप्ड नोच। ठीक, इसके बाद ट्रेपोजोडाइल जो नोच है ये भी हमारी इस शेप में है कि जिसमें इसका theta by two, theta by two आपका एंगल्स होगा और एक पूरा आपका रेक्टेंगल, इन दोनों के एरिया को हम ऐड करके हम इसके डिस्चार्ज को निकाल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे ये हमारे चार प्रकार की जो नोट्स हैं जिसका उपयोग किया जाता है। अब बात आती है दोस्तों वियर।
तो जो वियर है, तो जो हमारा निचला वाला पार्ट होता है, नीचे वाला हिस्सा होता है, जो हमारा कंक्रीट मशीनरी का स्ट्रक्चर बनाया जाता है, जो नीचे जिससे फ्लूइड फ्लो होता है या बहता है जिसके ऊपर से, उसको हम वियर्स बोलते हैं। Means a weir is a concrete और machinery structure which is located at the bottom side in the path of fluid flow. Means जो हमारे फ्लूइड फ्लो का पाथ होता है, जो पानी बहता है, जैसे कि आप इस रेक्टेंगुलर नॉच में देख पा रहे होंगे, जो वाटर हमारा फ्लो हो रहा है, तो इसमें तो यहाँ पे क्या है कि नीचे हमको क्या करना पड़ेगा, बियर्स बनाना पड़ेगा। तो जो हमारा कंक्रीट या इसका मिक्सचर का बियर्स बनाते हैं, जिससे पानी उस पर से बह के नीचे आगे मूव करता है या फ्लो होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, Weirs. तो मीन्स ये हमारी कंक्रीट मिक्सचर का एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो हमारे बॉटम साइड में, मीन्स निचले हिस्से में जहाँ से पानी फ्लो होता है उसके पाथ में बनाया जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, बियर। मीन्स यहाँ पे आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे, डायग्राम में वियर और इसके ऊपर वाला जो पार्ट होता है वो होता है नोच। तो ये जो आपकी लाइन है आपकी, मीन्स ये वाली जो लाइन है ये वियर है। The fluid flow above the weir, जो हमारा पानी बहता है ये इसके ऊपर बहता है। फ्लूइड जो फ्लो होता है ये कहाँ फ्लो होता है, above the weir. It is generally in the form of vertical wall. सामान्य तौर पे यह एक हमारी दीवार की तरह होती है, जो हम सीधी खड़ी दीवार उठा दें वर्टिकल एक्सिस पे, तो ये क्या है, बेसिकली वर्टिकल वॉल है। With a sharp edge at the top, जिसकी जो एज होती है टॉप वाली वो कैसी बनाई जाती है, शार्प बनाई जाती है। ठीक, तो जैसे कि यहाँ पे आपका एक लाइव पिक्चर आपकी दी हुई है रिवर की, जहाँ पे आपकी रेक्टेंगुलर शेप की जो नोट्स है वो डिजाइन की गई है। साथ ही दोस्तों आपका जो फर्स्ट स्लाइड थी उसमें आपकी जो ट्रायंगुलर नोच है वो भी डिजाइन की गई है, जो कि एक फिजिकली या लाइव पिक्चर है, और यहाँ पे आपकी रिवर्स में भी रेक्टेंगुलर नोच को दिखाया गया है। तो इसको आप एक बात ध्यान रखना, इसको हम स्पिलवे नहीं बोल सकते। स्पिलवे हमारे डैम के गेट होते हैं, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं नोच एंड बियर की। तो मीन्स ये आप अक्सर जहाँ से पानी निकलता है, बहाता है, तो वहाँ पे हमको इस प्रकार से डिजाइन करना पड़ता है, बनाना पड़ता है। तो जो हमारी वियर्स हैं इसके भी हमारे अकॉर्डिंग टू शेप के बेसिस पे, शेप ऑफ ओपनिंग के बेसिस पे तीन प्रकार की होती हैं, रेक्टेंगुलर, ट्रायंगुलर एंड Trapezoidal. Means ये हमारी थ्री टाइप्स की Weirs भी होती हैं और ये इनका जो शेप होता है, यदि हम पिक्चर की बात करें तो इसका जो शेप है ड्राइंग वो हमारी सिमिलर टू नॉच होता है। मीन्स नॉच डिजाइन कर दें, उसमें हम नीचे नाम मेंशन करते जाएं तो ये हमारी क्या हो जाएगी, Weirs हो जाएगी। अब इसमें नापी एंड सिल या क्रेस्ट क्या होता है, तो जो नापी है वो the layer of fluid flowing above the weir, above the weir means जो फ्लूइड की लेयर है जो Weir के ऊपर फ्लो होती है और below the notch is known as nappe या नेपी। मीन्स इसको हम क्या बोलते हैं, जैसे कि आपका ये पानी की जो लेयर है ये फ्लो हो रही है रेक्टेंगुलर नोच में, तो इसकी जो थिकनेस होगी मीन्स Weirs के ऊपर, Weirs के ऊपर एंड और जो आपकी नोच है इसके नीचे, तो ये जो थिकनेस है इसको हम क्या बोलते हैं, नेपी। सिल या क्रेस्ट ये क्या होता है, the bottom edge of notch और the top edge of weir is known as sill. Means weir की टॉप एज एंड नोच की बॉटम एज जो होती है, जहां पे होल या जहां से पानी निकलने के लिए रास्ता दिया जाता, बनाया जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं, सिल। ये क्या कहलाती है, सिल कहलाती है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, Weirs and notch both are used in fluid mechanics, okay, and different types की triangular, rectangular, trapezoidal and stepped, ये चार प्रकार की हैं जो according to shape of opening के आधार पर डिजाइन की जाती हैं। आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। Thank you.